नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रवि और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Ravi पर। फ्रेंड्स, आज हम उत्तराखंड करंट अफेयर्स की तीसरी रिवीजन क्लास पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें दोस्तों हम 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ेंगे जो सभी इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड प्रश्न हैं। ये सभी प्रश्न दोस्तों आपके फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। अगर आपने दोस्तों पहली और दूसरी क्लास नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे भी जाकर जरूर देखिएगा, उसमें भी सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। ठीक है, तो चलिएगा दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी इस क्लास को, जिसका पहला क्वेश्चन रहेगा, भारत का पहला क्रिप्टोगेमिक गार्डन उत्तराखंड के किस स्थान पर खोला गया? तो दोस्तों यह गार्डन चकराता में खोला गया है। सही आंसर है ऑप्शन बी। आपको याद रखना है कि देश का पहला क्रिप्टोगेमिक गार्डन देहरादून में बनाया गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर और, बताना होगा दोस्तों कि हाल ही में बिनसर वन्यजीव विहार को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया, यह किस जनपद में स्थित है? तो दोस्तों बिनसर वन्यजीव विहार यह अल्मोड़ा में स्थित है। सही आंसर है ऑप्शन सी। दोस्तों इससे पहले अस्कोट वन्यजीव विहार को भी इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था। अस्कोट वन्यजीव विहार यह दोस्तों पिथौरागढ़ जनपद में स्थित है। तीसरा प्रश्न है दोस्तों कि स्वच्छ सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 में 10 हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला है? तो दोस्तों 10 हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड को पहला स्थान मिला है। राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि राज्य में जागर ढोल सागर इंटरनेशनल एकेडमी का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो दोस्तों राज्य में जागर ढोल सागर इंटरनेशनल एकेडमी बनाई गई है देहरादून में। तो सही आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि प्रसिद्ध जागर गायक तो कौन है, तो यह दोस्तों प्रीतम बड़थ्वाल हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में 45वें कुंजापुरी पर्यटन एवं विकास मेले का आयोजन किया गया, इसका सर्वप्रथम आयोजन किस वर्ष किया गया था? तो दोस्तों इसका सर्वप्रथम आयोजन किया गया था 1974 में। सही आंसर है ऑप्शन सी। ठीक है, तो 45वां जो कुंजापुरी पर्यटन एवं विकास मेले का आयोजन किया गया तो वह दोस्तों टिहरी में किया गया है और यह प्रत्येक वर्ष दोस्तों आयोजित किया जाता है। अगला प्रश्न है कि जागर संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो जागर संरक्षण दिवस दोस्तों मनाया जाता है 17 सितंबर को। तो राइट आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि राज्य में प्रत्येक वर्ष 9 सितंबर को उत्तराखंड हिमालय दिवस मनाया जाता है, यह सर्वप्रथम कब मनाया गया? तो दोस्तों 9 सितंबर को हिमालय दिवस मनाया जाता है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, ये पहली बार जो मनाया गया था दोस्तों तो 2015 में मनाया गया था। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी। 9 सितंबर को दोस्तों जीबी पंत का जन्म दिवस होता है, उन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर उत्तराखंड हिमालय दिवस मनाया जाता है।
आठवां प्रश्न है कि मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना के तहत लाभार्थी को प्रति माह कितने रुपए की आर्थिक सहायता दी जाती है? तो मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना के तहत दोस्तों लाभार्थी को प्रत्येक माह तीन हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। इसके अलावा दोस्तों एक उदयमान खिलाड़ी योजना है जिसमें दोस्तों प्रत्येक खिलाड़ी को प्रत्येक माह पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं। ठीक है, यह है दोस्तों हमारे मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना जो कोरोना काल में अनाथ हुए बच्चों को दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उत्तराखंड के किस जनपद में राज्य का पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बनाया जाएगा? तो राज्य का पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बनाया जाएगा दोस्तों उधम सिंह नगर में। उधम सिंह नगर के दोस्तों पंतनगर में फूलबाग एयरपोर्ट है जिसे ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट के रूप में विकसित किया जाएगा। दसवां प्रश्न है कि उत्तराखंड की पहली ट्रेन चालक बनी है। तो दोस्तों उत्तराखंड की पहली ट्रेन चालक बनी है दोस्तों अंजलि शाह। सही आंसर है ऑप्शन ए। ग्यारहवां प्रश्न है और दोस्तों बताना होगा आपको कि उत्तराखंड की सबसे कम उम्र की महिला जिसने माउंट एवरेस्ट पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया, तो दोस्तों ये बनी है शीतल राज जो पिथौरागढ़ जनपद की रहने वाली हैं। तो आपको याद रखना है कि जो शीतल राज है दोस्तों तो यह राज्य में की सबसे कम उम्र की महिला हैं जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी हैं। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कार्टून उत्तराखंड में नशा मुक्ति के खिलाफ लड़ाई के लिए तैयार किया गया है? तो नशा मुक्ति के खिलाफ दोस्तों लड़ाई लड़ने के लिए, ठीक है, लाठी कार्टून विकसित किया गया है। सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि हाल ही में ऐतिहासिक गर्तांगली पर्यटकों के लिए फिर खोली गई है, किस जनपद में स्थित है? तो दोस्तों जो एक ऐतिहासिक दर्रा था गर्तांगली दर्रा, तो यह पर्यटकों के लिए दोबारा खोला गया है। ये दोस्तों उन्नीस सौ बासठ में जब भारत और चीन का युद्ध हुआ था उस समय दोस्तों इसे बंद कर दिया गया था। ठीक है, तो इसे दोस्तों पुनः खोला गया है और यह दोस्तों उत्तरकाशी में स्थित है। सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि देश का पहला राज्य जिसने भूकंप मोबाइल ऐप का अनावरण किया है। तो दोस्तों देश का पहला राज्य बना है उत्तराखंड जिसने भूकंप मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। राज्य के किस स्थान पर राज्य का पहला ग्लास फ्लोर ब्रिज बनाया जाएगा? यह ब्रिज दोस्तों ऋषिकेश में बनाया जाएगा और इसका नाम रखा गया है दोस्तों बजरंग सेतु। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों राज्य का दूसरा जो ग्लास फ्लोर ब्रिज बनाया जाएगा तो वह पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में बनाया जाएगा। एक ग्लास फ्लोर ब्रिज दोस्तों कुमाऊं में और दूसरा जो होगा तो वह गढ़वाल में बनाया जाएगा। अगला प्रश्न है कि हाल ही में उत्तराखंड के किस वन्यजीव अभ्यारण्य को इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया? राइट आंसर है ऑप्शन बी अस्कोट वन्यजीव विहार। अस्कोट वन्यजीव विहार को दोस्तों इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया है। इसके अलावा दोस्तों जो बिनसर वन्यजीव विहार है उसे भी इको सेंसिटिव जोन घोषित किया गया था। ठीक है, अस्कोट वन्यजीव विहार यह दोस्तों आपका पिथौरागढ़ में स्थित है। ठीक है, अगला प्रश्न है कि राज्य की किस घाटी में सिंधु घाटी सभ्यता काल से जुड़ी प्रतिमा मिली है? यह प्रतिमा दोस्तों यमुना घाटी से मिली है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन डी। अट्ठारहवां प्रश्न है दोस्तों कि रुड़की जल सम्मेलन 2022 के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी गजेंद्र सिंह शेखावत। गजेंद्र सिंह शेखावत दोस्तों केंद्रीय जल मंत्री हैं, इन्हीं के द्वारा रुड़की जल सम्मेलन 2022 का उद्घाटन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तराखंड की लघु फिल्म पताल टी का चयन दक्षिण कोरिया के बुसान शहर में आयोजित होने वाले उनतालीसवें राष्ट्रीय आर्ट फिल्म फेस्टिवल में किया गया। यह फिल्म किस जनजाति पर आधारित फिल्म है? तो दोस्तों बताना है हमें कि जो पताल टी फिल्म है तो यह दोस्तों किस जनजाति पर आधारित फिल्म है? तो राइट आंसर है ऑप्शन ए भोटिया जनजाति। ठीक है, तो भोटिया जनजाति पर आधारित फिल्म है दोस्तों पताल टी, जिसका दोस्तों उनतालीसवें इंटरनेशनल आर्ट फिल्म फेस्टिवल में चयन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में राज्य के किस नगर निगम ने bulk waste generator app launch किया है? इस ऐप को दोस्तों देहरादून नगर निगम ने लॉन्च किया है। सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी। इसमें क्या होगा दोस्तों, इस ऐप से ये पता लगाया जाएगा कि जो गीला और सूखा कूड़ा होता है, ठीक है, तो उसे अलग किया गया है या नहीं। ठीक है, अगला प्रश्न है कि हाल ही में उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से कहां स्थानांतरित करने की मंजूरी दी गई है? तो दोस्तों वर्तमान में नैनीताल में स्थित है उत्तराखंड हाई कोर्ट, इसे दोस्तों हल्द्वानी में स्थानांतरित किया जाएगा। तो सही आंसर है ऑप्शन ए। कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि वर्तमान में उत्तराखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन है। बाईसवां प्रश्न है कि हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार उत्तराखंड का कौन सा जिला मत्स्य पालन में पहले स्थान पर है? सही आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी उधम सिंह नगर। उधम सिंह नगर दोस्तों मत्स्य पालन में पहले स्थान पर है। तेईसवां प्रश्न है कि उत्तराखंड की किस चोटी को वर्ल्ड वॉचिंग ट्रेल के रूप में विकसित किया जाएगा? तो यह दोस्तों एबट माउंट को विकसित किया जाएगा। सही आंसर है ऑप्शन सी एबट माउंट। यह दोस्तों आपकी लोहा घाट में स्थित है। ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी हिमालयन वर्ल्ड सर्वे में उत्तराखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो दोस्तों हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की गई जिसमें दोस्तों हिमालय जो पक्षी होते हैं, हिमालयी पक्षी, तो उनका सर्वे किया गया और हिमालय पक्षियों की सर्वाधिक जो प्रजाति पाई गई तो वह उत्तराखंड में पाई गई हैं। तो सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए।
चौबीसवां प्रश्न है कि हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने डॉक्टर नित्यानंद हिमालय शोध केंद्र का लोकार्पण किया, कहाँ किया है? तो दोस्तों डॉक्टर नित्यानंद हिमालय शोध केंद्र का लोकार्पण किया गया है देहरादून में। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। छब्बीसवां प्रश्न है और बताइएगा दोस्तों, उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए एक पैनल का गठन किया गया। समान नागरिक संहिता का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 44 में। अनुच्छेद 44 में दोस्तों समान नागरिक संहिता कानून का उल्लेख है, ठीक है। और उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता को लागू करने के लिए एक समिति का गठन किया गया और इस समिति के जो अध्यक्ष बनाए गए हैं दोस्तों तो वह रंजना प्रसाद देसाई को बनाया गया है। सत्ताईसवां प्रश्न है और बताइएगा फ्रेंड्स कि सुशासन सूचकांक 2021 में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा? तो उत्तराखंड का दोस्तों तीसरा स्थान रहा है। सही आंसर है ऑप्शन सी। महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि दोस्तों सूचकांक से संबंधित एक ना एक प्रश्न दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा जाना है। इससे रिलेटेड दोस्तों हमने एक, एक अलग वीडियो बनाई है और कल ही दोस्तों ये वीडियो हमने डाली थी, ठीक है, जिसमें उत्तराखंड के प्रमुख सूचकांक पढ़ाए गए हैं। अगर आपने सूचकांक वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ एग्जाम से पहले एक बार जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि राज्य की किस नदी पर राज्य का सबसे लंबा पुल बनाया जाएगा? तो राज्य की दोस्तों गंगा नदी पर राज्य का सबसे लंबा पुल बनाया जाएगा। सही आंसर है ऑप्शन ए। उनतीसवां प्रश्न है कि हाल ही में उत्तराखंड के किस जिले में घसियारी उत्सव मनाया गया? तो दोस्तों घसियारी उत्सव जो मनाया गया है तो वह उत्तरकाशी जनपद में मनाया गया है। सही आंसर रहेगा ऑप्शन ए। तीसवा प्रश्न है कि राज्य के किस स्थान पर राष्ट्रीय सरस मेले का आयोजन किया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष दोस्तों राष्ट्रीय सरस मेले का आयोजन किया जाता है रुद्रपुर में। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है और बताना है फ्रेंड्स कि चारधाम परियोजना समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो हाल ही में दोस्तों चारधाम परियोजना समिति के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं ए के सीकरी। राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पांचवी निर्वाचित विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर कौन नियुक्त किए गए? तो पांचवी निर्वाचित विधानसभा के प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किए गए हैं दोस्तों बंशीधर भगत। सही आंसर है ऑप्शन सी। और ये दोस्तों कालाढूंगी विधानसभा सीट से विधायक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में लखवाड़ बहुउद्देशीय परियोजना का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकार्पण किया, यह परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो लखवाड़ बांध परियोजना दोस्तों यह स्थित है यमुना नदी पर। सही आंसर है ऑप्शन ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लच्छीवाला नेचर पार्क की स्थापना कब की गई? तो हाल ही में दोस्तों लच्छीवाला नेचर पार्क बनाया गया था, ठीक है, जिसका उद्घाटन दोस्तों किया गया था 14 अगस्त 2021 को। सही आंसर है option A. Lachhiwala nature park यह दोस्तों आपका देहरादून में स्थित है। अगला प्रश्न है कि राज्य का पहला ई सेवा केंद्र खोला गया है। तो राज्य का पहला ई सेवा केंद्र दोस्तों खोला गया है उत्तराखंड उच्च न्यायालय में। सही आंसर है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड के किस स्थान पर देश का पहला घास संरक्षण क्षेत्र का उद्घाटन किया गया? तो दोस्तों देश का पहला घास संरक्षण क्षेत्र बनाया जा रहा है रानीखेत में। सही आंसर है ऑप्शन सी। यहाँ पर दोस्तों स्पाइस गार्डन को भी बनाया गया है, ये भी आपको याद रखना है। और ये वाला क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है कि रानीखेत के सोनी में दोस्तों, ठीक है, मसाला गार्डन बनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना शुरू की है? तो उत्तराखंड सरकार ने दोस्तों दूध मूल्य प्रोत्साहन योजना को शुरू किया है और उत्तराखंड ने ही दोस्तों मदर मिल्क बैंक को विकसित किया है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन बनता है कि मदर मिल्क बैंक विकसित करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? तो वह दोस्तों उत्तराखंड बना है। अगला प्रश्न है कि नीति आयोग स्वास्थ्य सूचकांक 2021 में उत्तराखंड का कौन सा स्थान रहा? तो उत्तराखंड का दोस्तों स्थान रहा है पंद्रहवां स्थान, ठीक है। तो सही आंसर है ऑप्शन सी, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि नीति आयोग के द्वारा दोस्तों स्वास्थ्य सूचकांक 2021 जारी किया गया और उसमें दोस्तों उत्तराखंड को कौन सा स्थान मिला? तो पंद्रहवां स्थान मिला है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड के नारायण कोटी मंदिर को अडोप्ट ए हेरिटो-, हेरिटेज प्रोजेक्ट के तहत शामिल किया गया, यह मंदिर किस जनपद में है? तो दोस्तों नारायण कोटी जो मंदिर है तो यह आपका स्थित है रुद्रप्रयाग में। सही आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वंदना कटारिया को अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष दिया गया? तो वंदना कटारिया यह दोस्तों हॉकी की एक प्रसिद्ध प्लेयर हैं जो रोशनाबाद हरिद्वार में रहती हैं। इन्हें दोस्तों अर्जुन पुरस्कार दिया गया था 2021 में और 2022 में ही दोस्तों इन्हें पद्मश्री पुरस्कार दिया गया, ठीक है। एक क्वेश्चन है दोस्तों कि जो लक्ष्य सेन है तो लक्ष्य सेन को अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष मिला था? कमेंट करके बताइएगा, कई बार दोस्तों हमने पढ़ाया है, ठीक है। अगला प्रश्न है और बताना होगा फ्रेंड्स उत्तराखंड सरकार ने किसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो दोस्तों वंदना कटारिया को उत्तराखंड में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड के प्रेमचंद शर्मा को पद्मश्री पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो प्रेमचंद्र शर्मा यह दोस्तों कृषि के क्षेत्र से संबंधित है। सही आंसर है ऑप्शन ए। ठीक है, इन्हें दोस्तों पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है 2021 में, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है कि नंदा के जागर पुस्तक के लेखक कौन है? तो नंदा के जागर पुस्तक के लेखक हैं बसंती बिष्ट। सही आंसर है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि उत्तराखंड के किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव आयोजित किया गया? तो दोस्तों उत्तराखंड के देहरादून में अंतर्राष्ट्रीय सेब महोत्सव आयोजित किया गया है। तो चौवालीसवें क्वेश्चन का सही आंसर रहा दोस्तों option C Dehradun. Next question है कि उत्तराखंड का पहला डिजिटल आंगनबाड़ी केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा या फिर खोला जाएगा? तो यह दोस्तों देहरादून में खोला जाएगा। सही आंसर है ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है कि जी ट्वेंटी के अठारहवें शिखर सम्मेलन के दो कार्यक्रम उत्तराखंड के किस शहर में आयोजित किए जाएंगे? तो यह कार्यक्रम दोस्तों उत्तराखंड के ऋषिकेश में आयोजित किए जाएंगे। सही आंसर है ऑप्शन सी। उत्तराखंड में दोस्तों जी ट्वेंटी के अठारहवें शिखर सम्मेलन के तीन कार्यक्रम उत्तराखंड में आयोजित किए किए जाने थे, जिसमें पहला कार्यक्रम दोस्तों रामनगर में आयोजित हो गया है और जो बाकी दो बचे हैं दोस्तों तो वह ऋषिकेश में आयोजित किए जाएंगे। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किसे चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स मेजर प्रशांत भट्ट को चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर गुरुकुल रुड़की के किस आचार्य को पद्मश्री से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स डॉक्टर सुकामा आचार्य को, ठीक है, चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है कि सतत विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की रिपोर्ट में उत्तराखंड के प्रथम व अंतिम स्थान पर कौन से जिले रहे हैं? तो पहले स्थान पर दोस्तों नैनीताल रहा और अंतिम स्थान पर रहा है दोस्तों उधम सिंह नगर। तो आपको याद रखना है कि सतत विकास लक्ष्य में नैनीताल पहले स्थान पर है।
अगला प्रश्न है दोस्तों और लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारे इस वीडियो का, ठीक है, जो आपका होमवर्क रहेगा, जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तराखंड विधानसभा चुनाव 2022 में कितनी महिलाएं विजित रहीं। मतलब कि उत्तराखंड विधानसभा चुनाव हुए, ठीक है, पांचवी बार, इसमें दोस्तों उत्तराखंड से कितनी महिलाएं चुनी गई हैं, ठीक है, कमेंट करके बताइएगा कि सही आंसर दोस्तों क्या रहेगा। साथ में बताइएगा कि आज की क्लास आपको कैसी लगी। आई होप दोस्तों आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा, ठीक है। अगर आपने पहले दो पार्ट नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन्हें भी जाकर जरूर देखिएगा। और दोस्तों कल हमने उत्तराखंड के प्रमुख सूचकांक पढ़े थे, वो वाली क्लास भी नहीं देखी है तो प्लीज़ उसे भी जरूर देखिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए bye, thank you so much for watching, जय हिंद।